आप अपने channel fantasy England versus India second T twenty I, पहला टी ट्वेंटी है। जैसे मैंने कहा आपको, मैं कुछ मूल मंत्र बता दूं फैंटेसी के अगर आप लोग नहीं हो। ये जो इंटरनेशनल मैचेस होते हैं या इवन आईपीएल मैचेस में भी काफ़ी कम मैचेस ऐसे मिलेंगे आपको जहां आपके लिए आसान हो, आपको लक पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहना पड़ेगा। और ये मैच जो हालत थी, आपने पिच रिपोर्ट सुनी होगी, सबने कहा था बड़ा स्कोर बनेगा, लेकिन इंडिया जैसे खेली बना नहीं। लेकिन अगर आपको दूसरा साइड देखना है इसका, आप ये देख सकते हो कि इंडिया नॉर्मली एक ट्रेंड चला आ रहा है, अगर आप ऑब्जर्व कर रहे हो पहला मैच सीरीज़ का हार ही रही है। अब क्या क्या कोई भी वजह हो, पहला मैच अच्छा नहीं जाता, लेकिन सेकंड मैच में कमबैक होता है। नॉर्मली सेकंड मैच के धुरंधर के एल राहुल, विराट या फिर कोई और प्लेयर निकल के आता है, इन दोनों में से कोई एक कभी कभी परफॉर्म कर चुका है सेकंड मैचेस में, ऐसा भी था गया। तो ये सब प्रोबेबिलिटीज़ नहीं है, ये सब ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये सब ऑब्जर्वेशंस हैं। तो आपने अगर कभी ऑब्जर्व करा हो, कुछ और ऑब्जर्वेशन हो आपकी किसी चीज़ को लेके, तो कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करना। और धन्यवाद बार के मैसेज और लाइक्स के लिए, बहुत बहुत मोटिवेशन देते रहते हैं। तो आज का मैच भी वही है और अगले तीस के बाद भी वही है। लास्ट था मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड, जिसका सबसे पहले सही जवाब दिया नवीन राच्छा जी ने, कॉन्ग्रेचुलेशन। और विराट कोहली फाइव बॉल्स सबसे पहले सही जवाब दिया शुभम गुप्ता जी ने, कॉन्ग्रेचुलेशन। अब आप आ, आज हम गिव अवे रखने वाले थे, लेकिन मैं थोड़ा लेट ही हो रहा था, तो गिव अवे हमने आगे पुश कर दिया। तो आपको अगले कुछ मैचेस में फ्री बहुत ही बेहतरीन गिव अवे देखने वाला है। कहाँ पे? अभी के लिए गेम्स पे, तो जी एल टी फैमिली का रेफर कोड से अगर आप नहीं गए हो जा सकते हो वहाँ पे। तो अब का ट्रिविया क्या है, बड़ा ही इंटरेस्टिंग। हाईएस्ट विकेट्स इंडिया के लिए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल इंटरनेशनल की बात हो रही है, किसने ले रखे हैं। और दूसरा फिर से वही क्वेश्चन, विराट कोहली आज कितनी बॉलें खेलने वाले हैं। क्वेश्चन आपको ये दोनों हैशटैग यूज़ करके देना है, सिख नहीं आपका आंसर वैलिड। पिछली बार पिछला वीडियो देख लेना, हमने सब बात करी हुई है कि क्या रहा है स्कोर, क्या बन सकता है। पिछली बार 160 के आसपास हम सोच रहे थे, लेकिन बिल्कुल बना नहीं वो, और किसी की इमेजिनेशन के बियॉन्ड था वो कि जो बहुत कम स्कोर बना। लेकिन देखते हैं कौन पिच यूज़ होती। इतनी सारी पिचेज हैं स्टेडियम में कि आपको भी नहीं पता, टीम को भी नहीं पता कि क्या यूज़ होने वाला और क्या उस पर एक्सपेक्ट करें। अगर आप, आप इमेजिन करो, दोनों साइड जो बॉलिंग लाइनअप लेके उतरी थी उसमें England पेस बॉलर से भरी थी और इंडिया स्पिन बॉलर से, तो ऐसा कम ही होता है कि इतना मिसमैच हो जाए दोनों की थिंकिंग में पिच को लेके, जिसका मतलब है कि टीम भी कंफ्यूज है। तो इंटरनेशनल मैचेस हमेशा आप फ़न और मज़े के लिए लगाया करो, सीखने के लिए लगाया करो, लेकिन इंटरनेशनल मैचेस में फैंटेसी खेलना रिस्क रहता ज़रूर है, क्योंकि काफ़ी चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं होती है, वेरिएबल्स कंट्रोलेबल नहीं होते, ये आपको समझना चाहिए, ठीक है। लेकिन पिछले मैच में फिलहाल श्रेयस अय्यर ज़बरदस्त खेले, ऋषभ पंत और सामने से जेसन रॉय और जोफ्रा आर्चर। पेसर्स का बोलबाला था और ये होना भी था क्योंकि पहला विकेट है, लेकिन जैसे हमने उस दिन भी बात करी थी कि अगर आप पेसर्स वर्सेस स्पिनर्स का रेशियो देखोगे शुरुआत में ज़्यादा ही रहेगा, जैसे जैसे तीसरा मैच आएगा, चौथा मैच आएगा, अगर पिच रीयूज़ होने लग गई तो ये आपको स्पिन की तरफ जाते हुए ज़रूर दिखेगा। इंडिया ने भी शायद इसीलिए उनको लग रहा था कि अक्षर का रोल ज़्यादा बड़ा आएगा जो टेस्ट मैच में था, लेकिन हुआ उल्टा। इवन उन्होंने अक्षर से बॉलिंग ओपन कराई क्योंकि सामने वाले ने आदिल रशीद से कराई। लेकिन अगर शायद मैं एक थॉट प्रोसेस जो मेरा है, आप बताना कमेंट सेक्शन में आपको क्या लगता है, जैसे ENGLAND ने ओपन कराया था अपने रिस्ट स्पिनर से आदिल रशीद से, मुझे ये लगता है कि इंडिया को अपना रिस्ट स्पिनर यूज़ करना चाहिए था इंस्टेड ऑफ फिंगर स्पिनर जो थे अक्षर पटेल। आप बताओ आपको क्या लगता है, देखते हैं कमेंट्स में क्या बातें आती हैं। फिलहाल के लिए समरी देखोगे तो यहाँ पेसर्स हमेशा अच्छा करते हैं। ओवरऑल एवरेज भी अगर आप ऊपर देख रहे हो विकेट्स का, वो भी दिखेगा, यही कुछ बताएगा। रोहित शर्मा मैच में नहीं है ऐसा विराट कोहली ने कंफर्म किया था, रेस्ट दिया गया। तो अभी के लिए विराट को डाउन एंड आउट मत समझना, ज़रूर फॉर्म में नहीं है लेकिन हमारी टीम का पार्ट होंगे और शायद रिस्क लेने वाले लोग कैप्टन वाइस कैप्टन खासकर जब वो चेज़ कर रहे हों बना सकते हैं, चेज़ कर रहे हों तब, ठीक है। ज़्यादातर लोग रिस्क लेने में जो चेज़ करते वक्त बनाना चाहें वो कर सकते हैं। एज अ प्लेयर आप बड़े प्लेयर्स को रखते ही हो ताकि आप संभाल पाओ, कुछ अनहोनी हो जाए तो। भुवनेश्वर और चहल, आप ये और ऑब्जर्वेशन देखोगे आगे चल के कि भुवनेश्वर के जो यहाँ पे मेजरली विकेट्स आए हैं वो पहले बॉलिंग करते हुए हैं। चहल को विकेट मिल जाता है तो पहले नहीं बढ़ता, और आर्चर ने बॉलिंग अच्छी करी पिछले में, ये आपने ऑलरेडी तीन विकेट लिए थे उन्होंने। अब देखोगे आप पिछले मैच तो यहाँ पे भी आपको एक चीज़ दिखेगी, विराट कोहली सेकंड बैटिंग में एक फिफ्टी मार चुके हैं, फर्स्ट बैटिंग में अभी तक उतना अच्छा स्कोर नहीं है। उसके अलावा ज़्यादा रिकॉर्ड्स नहीं है, एक एक मैच के रिकॉर्ड्स को आप रिकॉर्ड्स नहीं बोलोगे। हाँ, भुवनेश्वर के तीन मैच के रिकॉर्ड्स जो जब भी उन्होंने विकेट लिया वो यहाँ पे पहली बॉलिंग करते हुए लिया। ध्यान रखना ये स्टेडियम अब नया हुआ है, तो जो पुराना मोटेरा स्टेडियम था उसके स्टैट्स हैं ये सारे, ये नए वाले के नहीं हैं, नए वाले में बहुत सारे changes हैं, तो इसीलिए हम स्टैट्स पे कम पढ़ रहे हैं, यही हमने पिछली बार भी डिस्कस किया था। I hope आपने वीडियो लाइक कर दिया होगा। वही चीज़ें मोटिवेशन बना के रखती हैं ताकि कंटिन्यू हो सके। ENGLAND ने बैटिंग ज़बरदस्त की और उल्टा बोलूँगा इंडिया की बॉलिंग उतनी अच्छी नहीं दिखी। और एक चीज़ ये न्यूज़ से सुनने आ रहा है कि शायद मोइन अली को मौका मिल सकता है सैम करन की जगह पे, तभी जब उनको लगेगा कि पिच थोड़ी सी ड्राई है और स्पिन को हेल्प कर सकती है। अदरवाइज सेम टीम खिलाएगी और मुझे लगता है सेम ही टीम उतरते हुए दिखेगी। हेड टू हेड में अब ENGLAND आगे हो गया एक मैच से, लेकिन हेड टू हेड में भी आप देखोगे तो विराट का नाम है, रोहित शर्मा अगर नहीं है जैसा विराट ने बोला, फिर अगला नाम के एल का है और फिर हार्दिक और यजुवेंद्र चहल। एक खास बात मैं आज आपको बता दूं, हार्दिक ने बॉलिंग कराई दो ओवर और मुझे ये पता था कि चार ओवर तो नहीं कराने वाले, लेकिन हाँ वो रिदम में आने के लिए बॉलिंग करा रहे हैं क्योंकि उनके पास टाइम कम है, आई पी एल है, I P L के बाद वर्ल्ड कप है, तो उनको मुझे लगता है वो बॉलिंग फिर से दो ओवर तो कराएंगे, तो अच्छे पिक हो सकते हैं आज हार्दिक पांड्या। अभी हम इग्नोर कर रहे थे क्योंकि हमें नहीं पता था कि वो बॉलिंग करा रहे हैं कि नहीं, लेकिन इस क्योंकि वो बॉलिंग कर रहे हैं और फिर से दो ओवर कराते हुए दिख सकते हैं। और पेस बॉलर क्योंकि इंडिया नॉर्मली शॉर्ट खेल रही है और सिर्फ दो मेन पेस बॉलर से, इस वजह से अगर आज नवदीप सैनी नहीं आते एज अ तीसरे पेस बॉलर, तो तीसरा पेस बॉलर का रोल हार्दिक पांड्या निभा सकते हैं। ये एक चीज़ आप देख सकते हो। England की तरफ से प्लेयर्स की तो बैटिंग ही नहीं आई, जिसमें इयॉन मॉर्गन और बेन स्टोक्स थे, लेकिन अगर आप हेड टू हेड में देखोगे तो इयॉन मॉर्गन, बटलर और जेसन रॉय आते हैं। बॉलिंग से क्रिस जॉर्डन जो आपकी टीम होंगे, ठीक है। और आखिरी के कुछ मैच देखोगे तो जो चर्चित प्लेयर हैं उनका ही परफॉर्मेंस दिखेगा। तो मैं ऑब्जर्वेशन पे आता हूँ, ये मैंने पिछली बार भी डिस्कस करी थी। रोहित शर्मा अभी नहीं होते तो हम ज़रूर पिक करते हैं, अदरवाइज़ आप देखोगे केएल का परफॉर्मेंस एक सेवेंटी है पहली बैटिंग करते हुए, और दो, दो ही इनिंग खेली है सेकंड बैटिंग करते हुए, लेकिन एक हंड्रेड भी है सेकंड बैटिंग करते वक्त। ये दोनों प्लेयर बहुत अच्छा खेलते हैं, मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ पिछले कुछ सालों से, तो आपको अब तो याद हो गया होगा कि विराट और केएल कितने बड़े परफॉर्मर्स हैं, खासकर जब चेजिंग की बात आती है। पहली बैटिंग में तो परफॉर्म करते हैं, लेकिन उससे बेटर करते हैं सेकंड बैटिंग में, ठीक है, ये नॉर्मली देखा गया। शिखर धवन कभी भी करते हैं, लेकिन पिछले पाँच इनिंग्स में से एक ही इनिंग है जो उनकी तीस पार हुई है, अदरवाइज वो दस भी पार नहीं कर पाए। दस है उनका अगला हाईएस्ट स्कोर इसी टीम के अगेंस्ट। श्रेयस अय्यर एक मैच, ऋषभ पंत बहुत ज़बरदस्त लगे। अगर आ, सही बताऊं तो मैं अपनी टीम में क्योंकि हार्दिक बॉलिंग करा रहे हैं, मैं इसलिए कंफ्यूज हूँ, नहीं तो मैं ऋषभ पंत को पक्का रखने वाला था, क्योंकि वो जिस जिस तरीके से खेल रहे थे, जितने कॉन्फिडेंटली बैटिंग कर रहे थे, मुझे लगा नहीं था कि वो आउट होंगे जल्दी जैसा पिछली बार हुए इक्कीस रन बना के, लेकिन मुझे काफ़ी कॉन्फिडेंट दिखे। आपको बताना आपको क्या लगता है ऋषभ पंत कैसे दिखे आपको? मुझे लगता है ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं आगे टी ट्वेंटीज़ वर्ल्ड कप में भी, क्योंकि उनकी फॉर्म काफ़ी दिख अच्छी दिख रही है मुझे यहाँ से, ठीक है। ज़्यादा आगे बढ़े तो ज़्यादा कुछ नहीं दिखेगा। चाहल का नॉर्मली विकेट मिल जाता, थोड़े रन ज़्यादा पड़ते हैं वो अलग बात है। हाईएस्ट इकॉनमी था कल उनका परसों वाले मैच में। और सामने से देखोगे आप तो आपको दिखेगा कि इनके ओपनर्स को हमेशा ही अच्छी शुरुआत मिलती है because of Buttler and Roy, अच्छा ही करती है England में। और बटलर मुझे काफ़ी बेटर दिखे, और ख़ासकर जब वो पहले बैटिंग करते हैं। इस बार सेकंड बैटिंग करते वक्त भी अच्छे दिखे। नॉर्मली उनका रिकॉर्ड पहली बैटिंग करते वक्त अच्छा है। इस बार जो पिछला मैच खेला उसमें देखो सेकंड बैटिंग में अट्ठाईस रन पे आउट हुए, तीस पार नहीं हुआ हालांकि, लेकिन अच्छे दिखे जितनी देर बैटिंग कर रहे थे। तो जॉस बटलर, और ये आ, मेरे हिसाब से शायद जेसन रॉय ने भी यही बोला अपने पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन में कि बटलर काफ़ी अच्छे निक में दिख रहे थे। बेरेस्टो ने पूरा बड़ा निकाला टेस्ट मैच का, जहाँ वो जीरो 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 आउट हो रहे थे, और डेविड मलान मॉर्गन, मतलब ये नंबर वन रैंक्ड है, और Morgan as always T twenty हमेशा ही अच्छा दिखा। स्टोक्स बॉलिंग करा रहे हैं, इस वजह से करन अपनी बॉलिंग नहीं मिली, और मस्ट से भी ज़्यादा मस्ट पिक है बेन स्टोक्स आपकी टीम में, क्योंकि बॉलिंग भी डिसेंट करा रहे हैं। अब देखते हैं मोइन अली करन में से कौन खेलता है और क्या बैटिंग ऑर्डर होता है। अदरवाइज ज़्यादा दोनों में अभी इंटरेस्ट नहीं है, क्योंकि अभी क्लियर नहीं है कौन आएगा। जॉर्डन का मैंने आपको बता दिया था कि हम अपनी टीम में रखेंगे, आदिल रशीद ने रखा हुआ था इसी वजह से, क्योंकि वो विकेट ज़रूर ही ले लेते हैं। और जोफ्रा आर्चर ने किया पिछले मैच में, खासकर पहले बॉलिंग करते वक्त वो हमेशा अच्छा परफॉर्म करते हैं। मार्क वुड ने भी रिसेंटली करी।
अब जैसे मैंने बोला रोहित शर्मा को रेस्ट दिया है ऐसा बताया जा रहा है, तो उसके अलावा की टीम Playing11 में चेंज मुझे दिख नहीं है। बटलर आर्चर ज़्यादातर टीमों के कैप्टन वाइस कैप्टन हैं। तो भाई देखो मेरी जो टीम अभी तो नहीं, ये जनता का सिलेक्शन है जो आपके सामने है, ये जनता ने टीम ले रखी है, उसमें सेवन फोर का कॉम्बिनेशन है। जनता को के राहुल पे बहुत ज़्यादा भरोसा है, उन्होंने कैप्टन बना रखा है, वो वाइस कैप्टन है Jason Roy, majority of the जनता के। अब उस जहाँ आपको ये दिखे कि क्या ऑप्शंस हैं आपके पास। देखो एक टीम मैं तीन टीम दिखाऊंगा जो मेरे दिमाग की उपज है, कहीं ना कहीं से सोच रहा हूँ मैं, तो उनमें एक है श्रेयस अय्यर, अच्छे टच में दिखे तो उनको रखा हुआ है के राहुल और विराट कोहली। खासकर ये दोनों को मैं तब ज़रूर रखूँगा जब दोनों चेस कर रहे हो। अब मेरे पास अक्षर पटेल का एक ऑप्शन था, क्योंकि चाहल ही मैंने एक बॉलर लिए हैं, तो या तो मैं अक्षर पटेल लूँ या इनकी जगह ले लूँ हार्दिक पांड्या, या फिर ले लूँ ऋषभ पंत। ऋषभ पंत ले लूँगा तो थोड़ा बैटिंग स्पेसिफिक ज़्यादा हो जाएगा, बॉलिंग मेरे पास इंडिया की नहीं होगी। तो आपको अगर डिसाइड करना है, आपको शांति से बस ये सोचना है कि अक्षर पटेल वाली स्पॉट पे आपको क्या करना है। अगर आप ये ये सेम सिनेरियो मोस्टली तब रहेगा जब England पहले बॉलिंग कर रही है, तब मैं England के चार बॉलर लेके जा रहा हूँ, ये चौथा बेन स्टोक्स है जो बॉलिंग। अब थोड़ा सा चेंज करा, दूसरे में मैंने ये सोचा कि सपोज़ विराट का वो फॉर्म चलता रहता है और उनकी जगह जो प्लेयर अभी तक दिख रहे थे अच्छे निक में, ऋषभ पंत और मे बी शिखर धवन चल जाएं थोड़ा बहुत बीस तीस के पॉइंट के हिसाब से, तो वो अब इस टीम में क्या कर सकते हो, एक धवन की जगह आप कुछ भी कर सकते हो, England का एक बॉल, इंडिया का एक बॉलर ले सकते हो, ऑलराउंडर ले सकते हो, कोई भी चेंज कर सकते हो। तो ये दो वेरिएशंस हैं, दो ऑलराउंडर को इसमें आपने नोटिस किया हो, मैंने कैप्टन बनाया, तो ये एक एडवांटेज है इस टीम का कि एक ऐसा प्लेयर जो बैटिंग भी करेगा और बॉलिंग भी कर सकता है, वो दोनों को मौका मिल जाएगा इस टीम में। अब आपने किया, मुझे बटलर अच्छे लगे थे, मैंने रखा। यहाँ पे आप पीछे, यहाँ पे बेरेस्टो आप रख सकते हो, लेकिन मैं थोड़ा सा बटलर को लेके ज़्यादा बेटर हूँ, खासकर जब वो पहले बैटिंग करते हैं, बेरेस्टो खासकर जब वो चेजिंग करते हैं, ये हमने पहले डिस्कस कर रखा है, काफ़ी क्लैरिटी है। तो ये तीसरी टीम जो आपको एक मे बी शायद एक बैलेंस टीम लगे, और शायद एंड में मैं इस टीम के साथ जाऊं। बस मुझे इसमें दिक्कत है जॉर्डन की, जो पहले बॉलिंग करेंगे तो मैं रखना चाहूँगा, और फिर देखते हैं एडजस्ट कैसे होता है। मेनली आपका वही एक प्लेयर है, ये वाला स्लॉट आपको डिसाइड करना है क्या करना है इस स्लॉट के साथ। यहीं से आपका गेम, ये क्रेडिट की दिक्कत नहीं है, गेम आपका यहीं से डिसाइड हो जाएगा। और वाइस कैप्टन आप अपने हिसाब से हार्दिक पांड्या, विराट और के राहुल अच्छे ऑप्शंस दिख रहे हैं। अब आते हैं इंटरेस्टिंग चीज़ पे, BalleBaazi पे सेकंड इनिंग स्टार्ट हो गया, तो आपको सेकंड इनिंग्स की टीम क्या करनी है। देखो ये सिनेरियो है जब England सेकंड बैटिंग कर रहा हो, बहुत आसान हो जाएगा मैच अगर ये होता है तो, क्योंकि England सेकंड बैटिंग।
लिमिट पाँच बॉलर। अब इसमें हार्दिक पांड्या को अगर आपको एज अ बॉलर रखना हो रख सकते हो, अदरवाइज ये पाँच भी डिसेंट लग रहे हैं। अब इसमें कैप्टन चहल, अब ध्यान रखने वाली बात है क्योंकि एक बॉलर को एक विकेट का पच्चीस पॉइंट मिल जाता है, तो दो विकेट भी ले गए तो पचास पॉइंट, लेकिन बैट्समैन को ऑलमोस्ट चालीस बयालीस रन बनाने पड़ेंगे वो पचास पॉइंट इकट्ठा करने के लिए। तो आप इस बेसिस पे एक बॉलर को कैप्टन बना सकते हो सेकंड इनिंग में। लेकिन अगर इंडिया सेकंड बैटिंग कर रहा है तो मेरे पास इंडिया के छः बैट्समैन हैं और इंग्लैंड के पांच बॉलर हैं, जिसमें सैम करन आपको नहीं दिख रहा है, तब थोड़ा सा ट्रिकी हो जाएगा क्योंकि सैम करन वाला स्पॉट में भी वो कम बॉलिंग कराएं, मे भी वो ज़्यादा पूरे ओवर कराएं, तो वो देखना पड़ता है। बस वहीं एक गेम डिसाइड होता है। सेकेंड इनिंग में सिर्फ एक प्लेयर और या फिर मोस्टली आपका कैप्टन वाइस कैप्टन ही गेम डिसाइड कर देता है, क्योंकि अगर आपने सही इनिंग वाइज एनालिसिस कर रखा है, जैसे हमने करा कि चेस करते वक्त कोहली या फिर के एल राहुल अच्छा करते हैं, तो हम इनको कैप्टन या वाइस कैप्टन में से एक पोजीशन दे देते हैं और बॉलर्स में एक कोई कैप्टन वाइस कैप्टन कर देते हैं। तो ये सिनेरियो सब लोग सोचते नहीं हैं और यहीं पे आप उनसे आगे बढ़ सकते हो। तो आई होप आप ये ट्राई करोगे। BalleBaazi पे जीएलटी फैमिली के कोड से आप जाओगे तो बोनस मिल जाएगा। सेकंड इनिंग्स यहाँ पे भी आ गया और सेम कॉन्सेप्ट एग्जैक्टली सेम आप यूज़ कर सकते हो Gamezy पे भी, वहाँ पे भी ये सेकंड इनिंग्स का कॉन्सेप्ट है। और मुझे लगता है अगर आपको बड़े मैचेस में खेलना, जैसे आईपीएल हो गए, डाइवर्सिफिकेशन का इंपॉर्टेंस है और डाइवर्सिफिकेशन सिर्फ मनी पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं, आपको फॉर्मेट्स में ज़रूर ट्राई करना चाहिए, क्योंकि कभी-कभी नॉर्मल फॉर्मेट से ज़्यादा पैसा आप यहाँ कमा सकते हो। कोशिश करने में कोई बुराई नहीं है, क्योंकि कोई जाबाज नहीं हो जाओगे आप पूरा फॉर्मेट खेल के। तो अगर आप यहाँ पैसा कमा सकते हो, कॉम्प में अभी नया शुरू हुआ है ये सेकेंड इनिंग्स का, तो आप ज़रूर ट्राई करना। बाकी आपकी मर्ज़ी, आपको पूरा गेम अच्छा लगता है वो भी खेल सकते हो, लेकिन बड़े मैचेस में थोड़ा सा आपको बहुत ऐसा हो जाता है कि आप प्रिडिक्ट नहीं कर पाते, इस वजह से आप ये ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, लाइक कर दिया होगा, संडे बढ़िया जा रहा होगा, कमेंट में बताना।